ये अलग शुरू हो जाएगा और उसको है तो उस पर नंबर भी डाल दो, कोई बात नहीं।
सभी के पास जा रहा है इसलिए मैं सभी के पास जा रहा है इसलिए मैंने चैट में भेज दिया इसको।
प्रवास के कारण व प्रकार दो पार्ट हैं इसके, और अपनी कक्षा बारह वाली पुस्तक में भी ये टॉपिक दे रखा है, लेकिन आपने ध्यान दिया हो तो ये टॉपिक अपने ग्रेजुएशन स्तर का है, तो अपने को इस पुस्तक के अलावा भी कुछ जानकारियां वो भी आपको ध्यान में रखनी है। इससे प्रश्न ज्यादातर क्या आता है, एक तो प्रवास के कोई रूप हैं, प्रवास के रूप जैसे अपन कहीं उत्प्रवास है, अप्रवास है, या रिटर्न Migration के रूप में है, प्रतिप्रवास के रूप में जिसको कहते हैं। तो इसमें से प्रश्न आता है, या प्रवास के कारण क्या हैं, कौन से ऐसे कारक हैं जो किसी व्यक्ति विशेष को अपने मूल उद्गम स्थान से छोड़ने को मजबूर कर देते हैं। जैसे अपना मूल स्थान को छोड़कर जब दूसरे स्थान पे जाएगा तो मतलब छोड़कर जाना, इसका मतलब कौन से कारक हैं जो जाने के लिए मजबूर कर रहे हैं, पीछे से अपन कहीं धक्का लगा रहे हैं, जिसको नाम दिया जाता है अपकर्षक कारक या प्रतिकर्षक कारक। कोई युद्ध की स्थिति हो सकती है, बेरोजगारी की स्थिति हो सकती है, उच्च सुविधाओं का अभाव हो सकता है, कोई कई कारण जो अलग-अलग अपन कारणों में देखेंगे। और किन के कारण मानव अपने मूल स्थान को छोड़कर दूसरे स्थान पे जाता है, और जब छोड़ के जाता है तो किस स्थान पे जाएगा, तो ऐसा कौन सा स्थान है जो उसको अपनी तरफ खींच रहा है, जिसको आकर्षक कारक कहते हैं। और जहां जा रहा है तो वहां कौन सी ऐसी परिस्थितियां हैं, उनको ध्यान में रखते हुए और उस स्थान की तरफ वो प्रवास करता है। तो एक कारक वो होते हैं जो छोड़ने के लिए बाध्य करते हैं, जिसको प्रतिकर्षक कारक कहते हैं। एक वो कारक जो स्थान प्रवासी को अपनी तरफ आकर्षित करता है, खींचता है, वो आकर्षक कारक है। और ये दोनों लगभग उल्टे रूप में हैं। जैसे मैं कहूं कि प्रतिकर्षक कारक में बेरोजगारी है और आकर्षक कारक में रोजगार के अवसर हैं। जैसे मैं ये उदाहरण दूं आपसे, ग्रामीण क्षेत्र से लोग प्रवास इसलिए कर रहे हैं कि उनको रोजगार चाहिए, और वो किस तरफ आ रहे हैं? नगर में। नगर में क्यों आ रहे हैं? रोजगार के लिए। तो नगरीय भाग में रोजगार के अवसर होने के कारण मानव को अपनी तरफ खींचता है। तो ग्रामीण क्षेत्र से उत्प्रवास होता है, नगर की तरफ अप्रवास होता है। तो एक तो ये कारण से संबंधित है, उसके अलावा अन्य भी कारण हैं। कोई आर्थिक कारण हो सकता है, कोई राजनीतिक कारण भी हो सकता है, कोई जनसांख्यिकीय कारण भी हो सकता है।
एक प्रवास के जो प्रकार हैं वो अलग-अलग आधार पे हैं। एक होता है स्थान पक्ष के आधार पे, जिसमें पूछा जाता है कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर के ऊपर प्रवास है या आंतरिक प्रवास है। आंतरिक प्रवास में गांव से नगर की ओर है, नगर से नगर की तरफ है, या फिर नगर से गांव की तरफ है, या गांव से गांव की तरफ है। और इसके कुछ एग्जाम्पल ऐसे हैं जिनसे प्रश्न भी पूछे जाते हैं। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे जब आप देखेंगे तो एक सबसे प्रमुख प्रश्न ये बनता है, विश्व में संख्या की दृष्टि से सबसे अधिक प्रवास वो यूरोप से हुआ है। यूरोप से उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया, तीन महाद्वीपों के अंदर सबसे ज्यादा प्रवास यूरोप से हुआ है। दूसरा, यदि संख्या की दृष्टि से जब बात करते हैं तो पूरे विश्व में सबसे ज्यादा प्रवास संयुक्त राज्य अमेरिका में हुआ है, देश की बात करें तो। ऐसे जब भारत में आप देखेंगे तो पता चलेगा कि सबसे ज्यादा उत्तर पश्चिम बंगाल और बिहार, उत्तर प्रदेश और बिहार, इन तीन राज्यों से सबसे ज्यादा प्रवास होता है। और ये अधिकांश उत्तर भारत का वो क्षेत्र है जो सघन जनसंख्या का जमाव है, रोजगार के अवसर कम है, कृषि भूमि पर भी जनसंख्या का दबाव अधिक है। और प्रारंभ के अंदर जहां जहां भी विश्व में और जहां भारत के अंदर हरित क्रांति का विकास हुआ, उस तरफ लोगों का प्रवास अधिक हुआ था। जैसे बंगाल, बिहार से बहुत से कृषक उत्तर प्रदेश का जो अपन कई पश्चिमी भाग है, पंजाब, हरियाणा की तरफ प्रवास किया। और आर्थिक गतिविधियों की दृष्टि से आप देखते हैं उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल से बहुत ज्यादा जो लोग हैं वो मुंबई की तरफ प्रवास करते हैं, महाराष्ट्र राज्य में प्रवास करते हैं। तो जब अपन भारत की भी बात करें तो वो भी इसके साथ ही आंतरिक प्रवास में सम्मिलित हो जाएगी। या फिर इस प्रवास के जो कारण के आधार पे देखते हैं तो उसमें कोई राजनीतिक कारण हो सकता है। जैसे अभी आपने देखा हो और अखबार में, न्यूज में बहुत उदाहरण के रूप में देखा हो, अफगानिस्तान के एयरपोर्ट पे कितनी भीड़ थी। अफगानिस्तान से लोग क्या हो रहे थे, जा रहे थे, उत्प्रवास कर रहे थे, छोड़ के जा रहे थे, कहीं भी चले जाएं जान बच जाए इसलिए जा रहे थे ना, वो राजनीतिक प्रवास है। जैसे सीरिया में आंतरिक युद्ध की स्थिति उत्पन्न हो रही थी, सीरिया से लोग लेबनान में जा रहे थे। यमन में आंतरिक गृह युद्ध की स्थिति हुई तो यमन से लोग ओमान की तरफ चले गए। ये राजनीतिक कारण है।
विश्व में पुराने स्तर पे भी देखते हैं तो राजनीतिक कारणों में आपको और भी नजर आएंगे। एक जब आप देखते हैं इजराइल का जो निर्माण है उसमें भी एक कारण राजनीतिक भी है और दूसरा कारण धार्मिक भी है, दोनों हैं उसमें, राजनीतिक कारण भी है और धार्मिक कारण भी है। जैसे दूसरा कारण धार्मिक है तो धार्मिक में आप देखते हो भारत पाकिस्तान का विभाजन हुआ तो बहुत से जो अपन के हिंदू धर्म के लोग पाकिस्तान से भारत आए और बहुत से भारत से मुस्लिम पाकिस्तान गए, तो वो कैसा अपन कहीं प्रवास है, धार्मिक आधार पे प्रवास है। ऐसा ही अपने इससे पिछली बार के पेपर में एक प्रश्न आया था और उसमें प्रश्न ये था कि म्यांमार से म्यांमार से एक मुस्लिम रोहिंग्या मुस्लिम, मुस्लिमों में भी अलग अलग जो संप्रदाय हैं, तो रोहिंग्या मुस्लिम म्यांमार से बांग्लादेश में भी आए और भारत में भी आए। तो उसमें प्रश्न ये था कि रोहिंग्या मुस्लिम म्यांमार से भारत में आए तो कौन सा प्रवास कारण था? कारण राजनीतिक था, धार्मिक था, आर्थिक था। धार्मिक प्रश्न को डिलीट कर दिया, धार्मिक नहीं है, उसका कारण है धार्मिक इसलिए नहीं है, भारत कोई धर्म के आधार पर राष्ट्र नहीं है, ठीक है, धर्मनिरपेक्ष है। भाई ये तो मुस्लिम है तो भारत में तो मुस्लिम जनसंख्या भी बहुत बड़े आकार में है, हिंदू भी हैं, जैन भी हैं, पारसी भी हैं। और यदि ऐसा तो पूछ लेता कि रोहिंग्या मुस्लिम बांग्लादेश में ज्यादा क्यों गए हैं, बांग्ला बांग्लादेश ने तो आने ही नहीं दिया, उन्होंने कहा कि हमारे तो नहीं आने देंगे हम, उन तो रोक दिया। तो वो फिर कहाँ गए? शरणार्थी के रूप में भारत में शरण ली। आपको पता है बहुत ज्यादा रोहिंग्या इस समय भारत में है शरणार्थी के रूप में। तो उसमें जो ऑप्शन दे रखे थे तो वो ऑप्शन सही मायने में धार्मिक जो कारण था वो सही नहीं था, इसलिए उस प्रश्न को डिलीट भी कर दिया, जबकि राजनीतिक कारण था ये। वो तो केवल जब म्यांमार सरकार के द्वारा इन पे दमन चक्कर शुरू किया और जब इनको मारना शुरू किया रोहिंग्या मुस्लिमों को, तो जान बचाने के लिए भागे और उन्होंने ये नहीं देखा कि हमें बांग्लादेश जाना है या भारत जाना है। जो बांग्लादेश में जा चुके वो बांग्लादेश की तरफ चले गए और जो भारत में आए वो भारत की तरफ आए। लेकिन भारत में इसलिए नहीं आए कि भारत मुस्लिमों का राष्ट्र है, तो ये तो क्या है, रोहिंग्या मुस्लिम है, तो धार्मिक आधार पे ये प्रवास नहीं हुआ था, ये करंट में था। मैं कह रहा हूं कई बार ऐसे प्रश्न आते जो करंट से जुड़े हुए होते हैं। तो रोहिंग्या मुस्लिम का जो रखाइन प्रांत से म्यांमार से भारत में प्रवास हुआ था, तो उसी से उन्होंने प्रश्न रख दिया।
बहुत ज्यादा आपने नाम सुना हो, उइगुर मुसलमान सुना है चीन के अंदर, और उन पे कई बार चीन सरकार के द्वारा अत्याचार भी किए जाते हैं, लेकिन पाकिस्तान पे दबाव रहने के कारण पाकिस्तान भी उनकी कोई आवाज को नहीं सुनता है। और उस समय जब जनसंख्या की बात की तो मैं उसको जानकारी को बताना भी भूल गया। विश्व में मुस्लिम जनसंख्या का सबसे बड़ा देश इंडोनेशिया है। और विश्व में नहीं, ये तो बता दिया, जो नहीं बताया वो अब बता रहा हूं। विश्व में मुस्लिम जनसंख्या का दूसरा सबसे बड़ा देश भारत है। सबसे ज्यादा मुस्लिम जनसंख्या इंडोनेशिया के बाद किस देश में है? भारत। और पाकिस्तान कहता है कि मुस्लिम धर्म का तो नेता मैं ही हूं, हैं, बल्कि उससे ज्यादा मुसलमान तो भारत में है। तो भारत के मुसलमान हैं जो अपन के संख्या में इतने अधिक हैं तो उनकी बात जरूरी नहीं है। लेकिन फर्क इतना है, पाकिस्तान एक मुस्लिम राष्ट्र के रूप में, भारत धर्म के आधार पर राष्ट्र नहीं है। Push factor and pull factor, हाँ बिल्कुल सही कहा। पुश फैक्टर यानी प्रवासी को मूल स्थान छोड़ने के लिए बाध्य करते हैं, उसको पुश फैक्टर यानी धक्का देने वाला, छोड़ने के लिए बाध्य करना। और पुल मानी खींचना, यानी जिस स्थान पर प्रवासी जाता है तो वहां पुल फैक्टर कार्य करते हैं। और वहां कौन सी ऐसी स्थितियां हैं जिनको देखकर प्रवासी उस तरफ जाता है, जिसको पुल फैक्टर कहते हैं। आगे लिखेंगे इनको। अब अपन शुरुआत करते हैं कि प्रवास क्या है। हालांकि प्रश्न अपने वही आने हैं, इसके प्रकार से और इसके कारण, और अपनी पुस्तक में है नहीं, लेकिन कई बार वो सिद्धांत से भी प्रश्न पूछता है। प्रवास से संबंधित जो नियम है, सिद्धांत है, जैसे पहला जो सिद्धांत रेवेंस्टीन ने दिया, अपने आप में यूनिक प्रश्न बनता है। रेवेंस्टीन ने प्रवास का नियम पहली बार दिया अठारह सौ पचासी में। तो पहला सिद्धांत किसने दिया वो भी अपने आप में यूनिक प्रश्न है, और रेवेंस्टीन ने क्या दिया है वो अपन आगे बात करेंगे। पहले तो लिखें आप प्रवास का अर्थ। प्रवास का अर्थ सरल शब्दों में यूं कह सकते हैं, व्यक्तियों का एक स्थान से दूसरे स्थान पर आना जाना ही स्थानांतरण या प्रवास कहलाता है। तो लिखें डैश करके, व्यक्तियों का व्यक्तियों का एक स्थान से दूसरे स्थान पर, व्यक्तियों का एक स्थान से, एक स्थान से दूसरे स्थान पर, दूसरे स्थान पर आना जाना ही, एक स्थान से दूसरे स्थान पर आना जाना ही प्रवास कहलाता है। आना जाना ही प्रवास कहलाता है। ये तो सरल शब्दों में अपन के इसकी परिभाषा है। अब लिखना जेलेंस्की के अनुसार गतिशीलता संक्रमण सिद्धांत भी देंगे ये आगे जेलेंस्की महोदय। जेलेंस्की के अनुसार, जेलेंस्की के अनुसार यूनाइटेड कोमा में लिखना प्रवास के बारे में क्या कहते हैं। प्रवास मृत्यु व जन्म की तरह, प्रवास मृत्यु व जन्म की तरह पूर्णतः जैविक घटना, मृत्यु व जन्म की तरह पूर्णतः जैविक घटना नहीं है, जैविक घटना नहीं है। इसके विपरीत, इसके विपरीत, इसके विपरीत भौतिक, इसके विपरीत भौतिक व सामाजिक, इसके विपरीत भौतिक व सामाजिक लेन देन की प्रक्रिया है। यूनाइटेड कॉमा क्लोज।
प्रवास मृत्यु व जन्म की तरह। प्रवास का तात्पर्य क्या है? आना और एक तो अपन कहीं ऐसा जाना हो जहाँ जाने थे चले ही गई, समझ रहे हैं ना, तो वो कौन सा है? यानी इस दुनिया में आना तो जन्म है और इस दुनिया से जाना तो ये ऐसा प्रवास नहीं है। ये प्रवास तो ये अपन की कैसी घटना है? ये तो जैविक घटना है जन्म और मृत्यु के रूप में, बल्कि ये तो कैसा है, भौतिक व सामाजिक लेन देन की प्रक्रिया है। किसी काम से गई, कोई सामान लेके आए, कोई सामाजिक रिश्ता निभा के आए हो, तो ये अपन के भौतिक व सामाजिक लेन देन की प्रक्रिया है। तो ये परिभाषा किसने दी है? जेलेंस्की ने। तो इतना ध्यान रह जाए, अगर जन्म मृत्यु की तरह नहीं है जैविक घटना, बल्कि ये भौतिक व सामाजिक लेन देन की प्रक्रिया है। नेक्स्ट आगे लिखें एक टर्म। प्रवास का टॉपिक अपने आप में सीधा और सरल है, जैसे ही शब्द लिखेंगे तो आसानी से आपको समझ में आ जाएगा कि ये कहना क्या चाह रहा है। बस इसके यह है कि जो महत्वपूर्ण प्रश्न क्या बन सकते हैं, किस रूप में, उन पे थोड़ा ध्यान देना है। एक शब्द लिखे कंप्यूटिंग। कंप्यूटिंग, कंप्यूटिंग लिख लिया। इसका अर्थ क्या है पहले समझ लें फिर लिखते हैं। कोई व्यक्ति विशेष है, वह रोजाना अपने मूल स्थान से और कार्य स्थल पे आता और जाता है। जैसे कहते हैं ना, नौकरी कर रहा है तो सुबह जाना और शाम को, ये तो प्रतिदिन या सप्ताह के अंदर वो अपने कार्य स्थल पे जाता है और आता है। ऐसे प्रवास को नाम क्या दिया है? कंप्यूटिंग। तो लिखना इसमें, कोई व्यक्ति, कोई व्यक्ति अपने निवास स्थान से, कोई व्यक्ति अपने निवास स्थान से कोई व्यक्ति अपने निवास स्थान से कार्यस्थल पर, कार्यस्थल पर, कार्यस्थल पर प्रतिदिन या सप्ताह, कार्यस्थल पर प्रतिदिन या सप्ताह में आता जाता रहता है, आता जाता रहता है, जिसे नाम क्या दिया है? कंप्यूटिंग। अब लिखना प्रवास के रूप, प्रवास के रूप लिखना तीन है। तीन कौन से हैं इसमें लिखना ए उत्प्रवास, एम ई Migration, एमिग्रेशन, ये ऐसा लिख सकता है इसको, एमिग्रेशन। ये लो इंग्लिश को एज इट इज हिंदी में। बी आप्रवास, इमिग्रेशन, इमिग्रेशन। तीसरा सी प्रतिगमन प्रवास, रिटर्न Migration।
प्रवास के रूप अपन ने तीन बताए, एक उत्प्रवास, एक आप्रवास और एक प्रतिगमन। हर बार एक प्रश्न इन तीन टर्म में से जरूर आता है। आपके हिस्से कौन सा आए ये पता नहीं, लेकिन लास्ट वाला हो सकता है, लास्ट वाला आ जाए, कोई एक प्रश्न आ सकता है संभवतया। और शब्दों के नाम से भी आपको समझ पा रहे होंगे। उत्प्रवास का मतलब मूल उद्गम स्थान को छोड़ के जाना, और जिस स्थान पे जो व्यक्ति पहुंचता है दूसरे स्थान पे, वहां के लिए प्रवासी क्या बन जाता है? अप्रवास के रूप में। जैसे मैं आपके सामने ये लिखा, ए लिखा, ये बी, ये ए स्थान है, ये बी स्थान है। कोई रोजगार के लिए या कोई अपन के राजनीतिक कारण, कोई आर्थिक कारण, कोई भी कारण हो सकता है, उस कारण से ए स्थान से एक व्यक्ति छोड़ के यहां गया। दो तीन चीजें हैं जो इसमें समझने की है। जैसे मैं आपके सामने कहा कि यहां टोटल जनसंख्या 500 है। जनसंख्या कितनी है? 500। और यहां भी जनसंख्या 500 ही है, लेकिन एक व्यक्ति इस ए स्थान से छोड़ के कहां गया? बी। तो इस ए स्थान के लिए वो व्यक्ति क्या कहलाएगा? उत्प्रवास। इसका तात्पर्य, कोई प्रवासी अपने मूल स्थान को छोड़कर जाता है तो उसको क्या कहा जाता है? उत्प्रवास। और उत्प्रवास करने से उसके मूल स्थान में जनसंख्या में कमी आएगी या वृद्धि होगी? तो जनसंख्या में कमी आएगी, ठीक, मूल स्थान के ऊपर। फिर दूसरा टर्म आता है आप्रवास। कोई प्रवासी जिस स्थान पर पहुंचता है, तो ये यहां से चला कोई व्यक्ति कहां पहुंचा, तो यहां जहां पहुंचता है वहां के लिए क्या कहलाएगा? आप्रवास। इमिग्रेशन जिसको नाम लिखा है, आप्रवास। और जहां आप्रवास होता है वहां जनसंख्या में कमी आएगी या वृद्धि होगी?
यहाँ एक व्यक्ति में कमी आ गई और यहाँ एक व्यक्ति प्लस हो गया। तो ये शब्द साथ में ध्यान रखना है, उत्प्रवास करने से मूल स्थान पर जनसंख्या में कमी आती है। आप्रवास में प्रवासी का जिस स्थान पर पहुंचता है उस स्थान को पर आप्रवास कहा जाता है और उस स्थान पर जनसंख्या में वृद्धि होती है। ठीक। और यदि किसी कारण से ये व्यक्ति यहां से गया लेकिन इसका मन नहीं लगा और फिर वापस कहां गया, फिर वापस यहीं आ गया, तब क्या होगा? वो, वो प्रतिगमन। समझ गए होंगे सरल अर्थ में तो प्रतिगमन क्या है, जिसको कहा जाता है पुनः प्रवासित या अभिप्रेत प्रवासित रूप में, यानी जो प्रवास करके गया हो और वो प्रवास करके फिर वापिस आ गया हो, तब उसको नाम क्या रखा जाता है? प्रतिगमन प्रवास या रिटर्न Migration. जैसे मैं आपके एक उदाहरण दूं उससे आप समझ पाए। जब भारत पाकिस्तान का विभाजन हुआ तो विभाजन की जो समय था बहुत ही कड़ा समय था और बहुत से लोग भारत से पाकिस्तान गए और बहुत से पाकिस्तान से भारत भी आए। भारत से भी ऐसे बहुत से लोग थे जो पाकिस्तान गए और पाकिस्तान जब पहुंचे तो वहां जहां उनकी संपत्ति थी उनको वहां रहने वालों ने हथिया ली और वहां उनको भी नहीं घुसने दिया। तो जो लोग वहां पहुंचे और उनको वहां कोई जगह घर नहीं मिले और बेघर हो गए, तो वो पाकिस्तान से क्या करे, फिर वापस भारत आ गए। जब तक यहाँ की संपत्ति हिसाब किताब हो गया, सरकार के पास आके खड़े हुए कि अब क्या करें। तो भारत में जो अपन का हिमालय का जो तराई क्षेत्र है, उस तराई क्षेत्र में जो पुनः प्रवासित होकर प्रतिगमन प्रवास के रूप में जो पाकिस्तान से आए, उनको भूमि अलॉट की और उनको वहां बसाया। और वो जो तराई क्षेत्र है जिसमें विभिन्न प्रकार के कीट और मलेरिया जैसी बीमारियों का प्रकोप रहता है और अस्वास्थ्यकर जलवायु का क्षेत्र है, उस क्षेत्र में उनको जमीन का आवंटन किया। तो आप समझ सकते हो, पहले तो वहां गए, वहां से फिर देखा कुछ भी नहीं मिला, फिर वापिस आए, यहाँ भी नहीं मिला, फिर कुछ था वो भी चला गया, और फिर भी कहाँ जाके रहे, हाँ, अस्वास्थ्यकर जलवायु में वहां जाके उनको भूमि का आवंटन हुआ। कोचिंग अच्छी नहीं लगे तो घर वापिस, ये प्रतिगमन प्रवास है। <laughs> हाँ सही है, ये तो प्रतिगमन प्रवास सही हो जाएगा। हाँ, कईयों का मन नहीं लगता, एक दो तो रहते ही हैं, हैं?
ये तो शुक्र है कि ये मन वाली जो कहानी है शादी में चलती नहीं है, कोई जाए और कोई वापिस आए, <laughs> संकट हो जाए, है? तो ये तो वहां तक नहीं चलती, ये तो यहीं तक ही चल रही है। यहाँ भी एक दो भाई आए थे जिनको कहा कि साहब खाना ठीक डाइजेस्ट नहीं हो पा रहा, या ठीक व्यवस्था नहीं बन पा रही है, या मन नहीं लग रहा। क्योंकि शुरू शुरू में तो लगता है कि स्कूल व्याख्या तो तुरंत बनेंगे, यूं चुटकियों में बन जाएंगे। कई जगह तो यूं बता दिए ये तो बहुत सरल है, आसान है, तो तुरंत बन जाओगे आप। तो उसको नहीं पता है कि एडी से चोटी तक का पसीना बहाना पड़ेगा यहाँ, स्कूल व्याख्या तो ऐसे नहीं बना जाएगा। और कुछ दिन जब जोर पड़ने लगता है फिर देखता है कि नहीं नहीं वापिस चलने में ठीक है, तो वापिस घर की तरफ, यानी आरामदायक स्थिति में जाने के लिए हैं। ये आप देख लेना जीवन में आगे भी, यदि आप जीवन को चेक कर लें, आपको भी और जितने भी जो सक्सेस है उनको चेक कर लेना आप। जो रीट वाली चीजें उनको तो आप भूल जाओ, उनको तो याद ही नहीं करना। ऐसी चीजें जो यूनिवर्सल हैं, सर्वमान्य जो जानकारियां हैं। देखिए दो जानकारी, या तो पांच वर्ष या पचास वर्ष आपको चुनाव करना है। या तो पांच वर्ष कड़ी मेहनत करें, जब आप यानी बीए बीएड कर लिए, आप वाली स्थिति की बात कर रहा हूं मैं तो। अब आपने बीसीए एमसीए तो किया नहीं है, आपने तो बीए बीएड बीएससी बीएड एमए बीएड ही किया है। तो अपना जो लक्ष्य है वो यही है कि भाई अपने एजुकेशन लाइन में। और जब आपने पूरी एजुकेशन कर ली उसके बाद अब आपके लिए पांच वर्ष हैं जो कड़ा संघर्ष करने का है, बहुत मेहनत, खूब पसीना बहाना है, पूरी ताकत लगानी है। यदि ये पांच वर्ष आपने बहुत मेहनत की है, कड़ा संघर्ष किया है, यानी इस समय आपने जो भी लोक लुभावनी चीजें उनको छोड़ा है, क्योंकि पैसे तो घर वाले ही दे रहे हैं, अभी तो अपन कमा नहीं रहे हैं, तो माता पिता ने पैसा दे दिया और आप जयपुर में आके खूब आराम से घूम रहे हो, हैं, खूब पैसे को खर्च कर रहे हो, और जो मूल कार्य था पढ़ना वो पढ़ नहीं रहे थे। तो जर्नली स्टूडेंट के शब्दों में ये कहा जाता है कि जिंदगी के आनंद ले रहा हूं साहब, कहते हैं ना, आराम ले रहे हैं, आनंद ले रहे हैं। तो यदि ये पांच वर्ष आपने ये काम किया आनंद लिया पांच वर्ष तक, पांच वर्ष बाद रिजल्ट तो आना ही है, घर वाले भी बुला लेंगे, आ जाओ अब काफी दिन हो गए हैं। और जब पांच वर्ष ये आनंद लिया उसके बाद जब तक आपका समय भी निकल जाएगा। भाई जनरली आज के दिन बीस, बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस साल के आसपास विद्यार्थी तैयारी करने लगता है, एम ए बी एड करता है, तो इक्कीस बाईस साल तो हो ही जाती हैं। और उसके बाद पाँच साल साल तक वो यदि आनंद ही आनंद ले रहा है तो बाकी की उसकी जो उम्र बची है, बाकी वैसे टोटल उम्र कितनी है भारत में, तो कितनी है, उनहत्तर पॉइंट सात लिखी थी, तो सत्तर ही औसत आप यही मान लें, तो ये अपन के बीस पच्चीस साल तो यहां चली गई, तो बच गई कितनी, पैंतालीस पचास साल। यदि यहां आनंद लिया है तो ये जो वर्ष है ये जीवन कटेगा, आनंदमय नहीं है, ये कैसा है, कटेगा। और ये कटने वाली स्थिति क्या होगी, जो आगे आने वाली जो पीढ़ी है आपसे आगे, उस पीढ़ी को ये जो जिनका जीवन कटेगा वो कहेंगे हमने तो जो गलती कर दी वो कर दी, तू पढ़ ले। यही कहते हैं ना भाई, हम तो नहीं पढ़े, जैसे तैसे थे वैसे रह गए, लेकिन अब तू ये गलती मत कर। लेकिन उस उम्र में वो भी नहीं सुनता, क्योंकि गलती न आपकी है न उसकी है, ये गलती तो उम्र की है, हैं? तो सही मायने में अपन कहीं यदि हाँ यहां यदि आपने संघर्ष, कड़ा संघर्ष किया है, पूरा समय दिया है, और यदि अच्छे ढंग से आप कहीं स्थापित हो गए तो ये जीवन फिर आपका आनंदमय है। ये कैसा है फिर, ये जीवन कटेगा नहीं, फिर जीवन क्या है, आन-, जिया जाएगा, आनंद की तरह जियोगे फिर। अब तय आपको करना है कौन सा समय व्यतीत करना है। अच्छा, बीतेंगे ये भी, बीतने तो हैं पांच वर्ष, भाई तय कर लो, उसमें अच्छे ढंग से तैयारी करनी है। क्या है कि कई बार यूं रहता है कि चलो सब जा रहे हैं, ज्यादातर से पूछते हैं ना कोचिंग क्यों करते हैं, सारी दुनिया कर रही है, हम भी कर लेते हैं, <laughs> हैं? सभी जा रहे हैं तो हम भी चले जाते हैं। कई बार कहते पिछली बार तैयारी नहीं की, अब की बार तैयारी की कर रहे हैं। तो मैं कह रहा हूं कि आप तो एक बार अच्छे ढंग से तय कर लें, अब पांच साल अच्छे ढंग से मेहनत करें तो आगे का जीवन अच्छा हो, आनंदमय हो। और यदि ये पांच साल अच्छे नहीं रहे तो फिर आप उदाहरण देंगे कि हमारे साथ के वो थे, आज वो बन गए, हमारे साथ वो भी थे, हैं, वो इस तरीके से थे। तो ये अपने पास केवल एग्जाम्पल बचते हैं और उसके बाद अपना जीवन केवल कटेगा, फिर सही ढंग से आनंदमय नहीं बीतेगा। तो आप तय कर लें कौन सा है। तो ये प्रवास तो चलेगा, आए हैं तो जाएंगे भी, प्रवास तो होगा।
हैं? क्या कह रहे हैं रीट में? रीट में पांच साल ज्यादा हो गए। नहीं, ऐसा तात्पर्य केवल रीट से नहीं है भाई, अपन जो भी एग्जाम, मैं तो ये हमेशा कहता हूं, पहले भी जब भी कोई भर्ती आती है उसी भर्ती के ऊपर पूरा फोकस करना चाहिए। जहां भी जब एग्जाम अपने को पता है कि एक महीने बाद ये एग्जाम है और उसकी अपने पास योग्यता है और आपका जो बुद्धि ये कह रही है, मन की बात पे तो ध्यान नहीं दे, लेकिन बुद्धि ये कहती है कि इसको करना चाहिए, तो उसके ऊपर पूरी ताकत लगानी चाहिए। अब जैसे आज भी एक विद्यार्थी का फोन आया, ऑनलाइन से जुड़े हैं होंगे शायद वो अब भी, तो उन्होंने पूछा कि साहब मैं रीट की तैयारी करूं या फर्स्ट ग्रेड? तो भाई अभी जो वर्तमान के समाचार पत्र हैं और जो सोशल मीडिया है और जो सरकार ये कह रही है अगर दो एग्जाम होंगे रीट में, यही कह रहे हैं ना। दूसरा ये है कि पंद्रह मार्च तक व्यास कमेटी की रिपोर्ट आएगी और उसके बाद परीक्षा का समय तय किया जाएगा और वो लगभग अगस्त के आसपास होगा। ऐसा ही कहा है, अगस्त ही कहा है ना, अगस्त सितंबर है। हाँ, मैं ये कह रहा हूँ अगस्त का है उन्होंने, जैसा अखबार में भी आया है। तो मैं कहता हूँ अगस्त तक जब आप रीट दे चुके हो और आपको रीट भली भांति आप समझ भी चुके हो कि कैसा पेपर आता है, कितनी तैयारी आपने कर रखी है, आपको एक दो बार रिवाइज करना है, तो मेरा मानना है कि इस समय आपको फर्स्ट ग्रेड ही तैयारी करनी चाहिए। तो वही बात आपके लिए है। अब जब रीट का एग्जाम नजदीक हो उस समय, और यदि फर्स्ट ग्रेड की भर्ती नहीं है तो अपने को फिर रीट पे फोकस करना चाहिए। जब दोनों, दोनों साथ आ गई तो नहीं, साथ साथ तो एग्जाम हो नहीं सकते ना। रीट तो कोई बड़ा महाउत्सव है, हैं? इस सारा ही तंत्र इसमें लग गया था, आपने देखा था इतना नजदीक। दूसरी बात यह भी है, अभी मार्च तक जब फाइनल होगा तो पता चल जाएगा कि पात्रता रहेगी, तो पात्रता में बहुत ज्यादा मेरे को लगता नहीं कि संकट होगा। जब फाइनल एग्जाम होगा उसके लिए डू एंड डाई की लड़ाई रहेगी, दूसरा एग्जाम होगा तब, क्यों पात्रता में बहुत ज्यादा इतना विद्यार्थी जिनकी तैयारी है उनको ज्यादा परेशानी नहीं है।
रीट 2017 के सर्टिफिकेट वैलिड माने जाएँगे क्या? नहीं, पुराने नहीं होंगे शायद, अब जो नए होंगे उनकी बात होगी। अब तो इंतजार करें, पहले तो सरकार बताती क्या है। अब देखिए इसमें अर्थ तो समझ गए होंगे तीनों का, तो पहले ये लिखे, <coughs> पहले हेडिंग डाल दें उत्प्रवास, एमिग्रेशन, एमिग्रेशन उत्प्रवास, उत्प्रवास डैश करके लिखें, प्रवासी किसी स्थान को छोड़कर जाता है। प्रवासी, प्रवासी किसी स्थान को छोड़कर जाता है, प्रवासी किसी स्थान को छोड़कर जाता है तो वह, तो वह उत्प्रवास कहलाता है। देखो एक उदाहरण आया है उनका कि चार साल से मेहनत की पुलिस से पुलिस कांस्टेबल बने पहले, फिर पटवारी में, और अब वर्तमान में सेकंड ग्रेड टीचर है, वरिष्ठ अध्यापक है, और अब ये ऑनलाइन ही चल रहे हैं सुरेंद्र जी, अब लेक्चरर की तैयारी कर रहे हैं, हैं? तो तैयारी पता नहीं कहाँ, ऐसे बहुत एग्जाम्पल हैं, मैंने पहले भी बताया था। दस साल तक कांस्टेबल की करते करते फिर लेक्चरर बन गए। तो जो भी भर्ती आए उसका एग्जाम दे लें, जब आगे जब अपना लक्ष्य है कि लेक्चरर बनना इसमें हो जाएगा तो इसमें चले जाएँगे उसको छोड़ के। क्या लिखा? प्रवासी, हाँ, उत्प्रवास कहलाता है। लिखना उत्प्रवास से, इसे में लिखना उत्प्रवास से, उत्प्रवास से उद्गम बिंदु पर या उद्गम स्थान पर, उद्गम बिंदु पर, उत्प्रवास से उद्गम बिंदु पर या उद्गम स्थान भी लिख सकता है। उद्गम बिंदु पर जनसंख्या में कमी आती है, जनसंख्या में कमी आती है, जनसंख्या में कमी आती है, यानी जब छोड़ के जा रहा है तो उस स्थान पर जनसंख्या में कमी आती है। आप दूसरा लिखे बी, आप्रवास, इमिग्रेशन, इमिग्रेशन आप्रवास, इमिग्रेशन आप्रवास। लिखना जब प्रवासी, जब प्रवासी दूसरे स्थान पर, यानी छोड़ के जाता है जब दूसरे स्थान पर पहुंचता है, जब प्रवासी दूसरे स्थान पर पहुंचता है, जब प्रवासी दूसरे स्थान पर पहुंचता है तो आप्रवास, तो आप्रवास कहलाता है। दूसरे स्थान पर पहुंचता है तो आप्रवास कहलाता है। जो प्रवासी के लिए, जो प्रवासी के लिए गंतव्य स्थान होता है या गंतव्य बिंदु होता है, जो प्रवासी के लिए गंतव्य स्थान होता है या गंतव्य बिंदु होता है, जहां जनसंख्या में क्या होगी? वृद्धि, जहां जनसंख्या में वृद्धि होती है, जहां जनसंख्या में वृद्धि होती है। नेक्स्ट लिखना रिटर्न Migration, प्रतिगमन प्रवास। और प्रतिगमन प्रवास का प्रश्न अपने आ चुका है पहले, अर्थ ही पूछा था केवल। प्रतिगमन प्रवास लिखना, प्रवासित होकर, प्रवासित होकर पुनः, पुनः स्वदेश लौटना, स्वदेश कहें या स्व स्थान, प्रवासित होकर पुनः स्वदेश या स्व स्थान लौटना ही, स्व स्थान लौटना ही प्रतिगमन प्रवास कहलाता है। ऐसा भी लिखा जा सकता है, अभिप्रेत प्रवासियों का, अभिप्रेत प्रवासियों का स्वदेश लौटना, प्रवासित होकर पुनः स्वदेश लौटना या अभिप्रेत प्रवासियों का स्वदेश लौटना, अर्थ एक ही है। उत्प्रवास, प्रवासी जहां अपने मूल स्थान को छोड़कर जाता है उत्प्रवास कहते हैं, और जहां से छोड़ के जाता है उसको उद्गम स्थान कहा जाता है, जहां जनसंख्या में कमी आती है। आप्रवास प्रवासी के लिए जिस स्थान पर वो पहुंचता है वहां के लिए आप्रवासी कहलाता है, आप्रवास कहलाता है, और इस स्थान को गंतव्य बिंदु या गंतव्य स्थान कहते हैं, और यहाँ जनसंख्या में वृद्धि होती है। प्रतिगमन प्रवास, प्रवासित होकर पुनः वापिस लौटना, जिस स्थान से गए थे वहीं किसी स्थान पे प्रवास करके वापिस लौट आए, स्वदेश लौटना या अभिप्रेत प्रवासियों का स्वदेश लौटना। अभिप्रेत प्रवासियों का पुनः स्वदेश लौटना, पुनः शब्द और लिखना इसमें, पुनः स्वदेश लौटना, वापिस अपने स्थान पर ही लौटना। ये तो प्रवास के रूप की बात की है अपन ने। सरल ही शब्द हैं, आसानी से आप समझ सकते हैं क्या अर्थ है इनका। अब लिखना प्रवास के प्रकार, प्रवास के प्रकार, टाइप्स ऑफ Migration, प्रवास के प्रकार। प्रकार में लिखे आप पहले क लिखें स्थान पक्ष के आधार पर, स्थान पक्ष के आधार पर। दूसरा लिखे ख, कारण पक्ष के आधार पर, पक्ष के आधार पर। समय अवधि, समय अवधि के आधार पर। और चौथा पार्ट लिख दें घ, संख्या पक्ष के आधार पर। नहीं और नहीं है, चार ही है। नाम बोर्ड पे इसी ढंग से लिखते हैं कि जब लास्ट में आ गए तो अब उससे आगे नहीं आएगा। यदि पांच होते तो इसमें संख्या बीच में थोड़ी कम रख लेते गैप। स्थान पक्ष के आधार पर, कारण पक्ष के आधार पर, समय अवधि के आधार पर और संख्या पक्ष के आधार पर। और प्रश्न जो हैं वो इन दोनों वाले पार्ट से हैं, क और ख से। संख्या पक्ष में कोई एक दो लाइन के ही प्रश्न है, ज्यादा है नहीं। समय अवधि तो अपन कहें एक छोटी अवधि के लिए प्रवास हो, एक दीर्घ अवधि के लिए प्रवास हो, उसकी बात करता है। संख्या पक्ष में बड़े स्तर पे प्रवास, बड़ी संख्या के स्तर पे, जैसे यूरोप से उत्तरी अमेरिका, दक्षिण अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया में प्रवास हुआ है। देशों में अपन कहें संयुक्त राज्य अमेरिका में प्रवास हुआ है। भारत से सबसे ज्यादा उत्प्रवास उत्तर प्रदेश और बिहार से होता है। तो ये बड़ी संख्या के आधार पे जो बात कर रहे हैं, दो चार पांच ही इसकी जानकारियां हैं, जबकि अधिकांश जो प्रश्न हैं वो इन दो पार्ट से हैं, एक स्थान पक्ष और एक कारण पक्ष। और पहले अपन बात करते हैं स्थान पक्ष के आधार पे। स्थान पक्ष के आधार पर इसको दो पार्ट में डिवाइडेशन कर दें, ए और बी। ए अंतरराष्ट्रीय, अंतरराष्ट्रीय प्रवास और बी आंतरिक प्रवास। अंतरराष्ट्रीय प्रवास और आंतरिक प्रवास।
लिख लिया? पहले तो अर्थ समझ लें। अंतर्राष्ट्रीय तात्पर्य अपन के देशों के स्तर पे, एक देश से दूसरे देश के स्तर पे प्रवास होता है, वो अंतर्राष्ट्रीय प्रवास है। और एक देश के अंदर ही प्रवास हो तब उसको कैसा प्रवास कहेंगे? वो आंतरिक प्रवास है। देखो, दो तीन बातें मैं पहले स्पष्ट कर देता हूं, फिर अपन इसकी बात करते हैं। मैंने आपके सामने कहा, भारत से एक व्यक्ति यूएई के अंदर प्रवास किया, संयुक्त अरब अमीरात, दुबई गया, आप ये समझ लें। तो भारत से संयुक्त अरब अमीरात में गया तो भारत अलग देश है, यूएई अलग देश। फिर मैं आपके सामने कहूं कि यदि एक व्यक्ति भारत से अमेरिका गया, यूएसए, दोनों समान है क्या? हैं? भारत यूएई दोनों एक ही महाद्वीप में, एशिया में, और भारत एशिया महाद्वीप में और यूएसए उत्तरी अमेरिका, इसको अपन कहें अंतर महाद्वीपीय प्रवास भी कहा जा सकता है। यानी एक महाद्वीप से, जैसे मैं आपके सामने कहूं कि यूरोप से उत्तरी अमेरिका के अंदर प्रवास हुआ तो अंतर्राष्ट्रीय तो है ही, लेकिन वो अंतर महाद्वीपीय भी प्रवास है। यूरोप से दक्षिणी अमेरिका में गई, यूरोप से ऑस्ट्रेलिया में गई, तो ये कैसा प्रवास है? अंतर्राष्ट्रीय प्रवास का ही रूप है, लेकिन कैसा है? अंतर महाद्वीपीय प्रवास भी है, ये ध्यान रखना है। और एक देश से दूसरे देश में जा रहे हैं तो वो प्रवास अपन के सामान्यतः अंतर्राष्ट्रीय प्रवास है। तो डैश करके लिखना, दोनों के एग्जाम्पल आएंगे आपके सामने। अंतर्राष्ट्रीय प्रवास, इसके बारे में लिखें पहले। विश्व के देशों के मध्य, विश्व के देशों के मध्य होने वाला प्रवास, विश्व के देशों के मध्य होने वाला प्रवास, विश्व के देशों के मध्य होने वाला प्रवास अंतर्राष्ट्रीय प्रवास है। अंतर्राष्ट्रीय प्रवास है।
अंतर्राष्ट्रीय प्रवास है। जैसे जैसे भारत से भारत से शिक्षा के लिए, जैसे भारत से शिक्षा के लिए यूएसए, यूरोप व ऑस्ट्रेलिया, यूरोप के देश, ऐसा लिखना, यूरोप लिख दिया मैंने, यूएसए संयुक्त राज्य अमेरिका, यूरोप के देश व ऑस्ट्रेलिया में, ऑस्ट्रेलिया में प्रवास किया जाता है या प्रवास होता है। ऑस्ट्रेलिया देश भी है, ऑस्ट्रेलिया देश भी है और ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप भी है। शिक्षा की दृष्टि से जब आप देखेंगे तो शिक्षा की दृष्टि से भारत से ज्यादातर जो प्रवास होता है विद्यार्थियों का वो कहाँ होता है? संयुक्त राज्य अमेरिका, यूरोप के देश और ऑस्ट्रेलिया। यूरोप के देशों से तात्पर्य समझ रहे हैं, जर्मनी, फ्रांस। अभी कोई दो देशों के युद्ध की स्थिति है, अखबार में आया था कि यूक्रेन में भारत के बीस हजार विद्यार्थी हैं, आपने पढ़ा कि नहीं? यूक्रेन से जो अपन के मेडिकल की जो शिक्षा है, डॉक्टर से संबंधित या आईआईटी इससे संबंधित जो शिक्षा है, उसमें बीस हजार विद्यार्थी भारत के हैं। तो आप समझ सकते हो यूक्रेन किस महाद्वीप में है? यूरोप। जैसे तो अपन का बहुत से जैसे जो देश हैं, जर्मनी है, फ्रांस है, ब्रिटेन है, तो यहाँ जो सारे यूरोप के देश हैं, संयुक्त राज्य अमेरिका है और अपने आप में एक अलग जो देश है ऑस्ट्रेलिया है। आगे लिखना, वर्तमान में, वर्तमान में भारतीय प्रव्रजकों के लिए, प्रव्रजक यानी प्रवास करने वाले, भारतीय प्रव्रजकों के लिए नवीनतम औद्योगिक, नवीनतम औद्योगिक गंतव्य देश, नवीनतम औद्योगिक यानी वर्तमान समय में नवीनतम औद्योगिक गंतव्य देश, गंतव्य देश जर्मनी, जापान व ऑस्ट्रेलिया हैं।
जर्मनी, जापान व ऑस्ट्रेलिया हैं। यानी वर्तमान में औद्योगिक दृष्टि से जो कार्यों के लिए जो प्रवास कर रहे हैं भारत से वर्तमान में प्रवासी, तो वो कहाँ जा रहे हैं? ज्यादातर जो अपन के तीन देश प्रमुखतया से जर्मनी, जापान और, लेकिन एक चीज ध्यान रखना, यदि कंप्यूटर और दूरसंचार से संबंधित कोई बात हो तो वो सबसे ज्यादा यूएसए, संयुक्त राज्य, तो इसे हम लिख देना भारत से, भारत से सूचना तकनीकी, भारत से सूचना तकनीकी, भारत से सूचना तकनीकी एवं कंप्यूटर, सूचना तकनीकी एवं कंप्यूटर सॉफ्टवेयर में निपुण नागरिक, भारत से सूचना तकनीकी एवं कंप्यूटर सॉफ्टवेयर में निपुण नागरिक, निपुण का तात्पर्य समझ रहे ना, स्किल, निपुण नागरिक सर्वाधिक यूएसए, सर्वाधिक यूएसए यानी संयुक्त राज्य अमेरिका, सर्वाधिक यूएसए की ओर प्रवास करते हैं, सर्वाधिक यूएसए की ओर प्रवास करते हैं। आप देखो जितने भी आईआईटी हैं, जो इंजीनियर हैं, वो अधिकांश या अपन कई कंप्यूटर सॉफ्टवेयर से संबंधित हैं, तो अधिकांश जो अमेरिका की कंपनियां हैं उनमें भारत के अपन के नागरिक वहां सेवाएं देते हैं। तो यदि पूछा जाए तकनीकी से संबंधित ज़्यादातर तो आप देखें या साइंस से संबंधित टेक्नोलॉजी से, जैसे अमेरिका की जो नासा संस्था का नाम सुना हो, नासा में भारत के लगभग जो अपन के 60% भारतवंशी हैं। कल्पना चावला भी कहाँ से थी? भारत से। तो नासा में भारत के लगभग 60% वैज्ञानिक उसमें कार्य कर रहे हैं। आगे लिखना पैरा चेंज करके, हाँ ब्रेन ड्रेन ही है सही शब्द तो इसके लिए ब्रेन ड्रेन है।
जो जिसको भारत सरकार ने निपुण किया, जिसको जैसे अपन सामान्यतः उदाहरण ये लें, एक भारत के अंदर नीट का एग्जाम दिया और उसको एक अच्छी अपन कहीं कोई कॉलेज मिली, उसने डॉक्टर की उपाधि प्राप्त की एमबीबीएस करने के बाद, और जब वो डॉक्टर बना तो वो ब्रिटेन जाके सेवा देने लग गया। तो उसको जो अपन स्किल तो किसने किया? भारत सरकार ने, लेकिन अब बदले में सेवा कहाँ दे रहा है? ब्रिटेन में, ठीक है। और जो अपन कहें जो स्किल व्यक्ति हैं, ऐसे व्यक्ति जो मूल देश को छोड़कर किसी दूसरे देश में जाके अपनी सेवा देते हैं, उसको कहा जाता है ब्रेन ड्रेन, यानी बौद्धिक पलायन। हिंदी का शब्द क्या है इसका? बुद्धि का पलायन। जिसको बुद्धि से विकसित किया वो विभिन्न प्रकार की बीमारियों और ऑपरेशन कर सकता था, लेकिन अब वो भारत के देश का नहीं, नागरिकों का, वो कहाँ कर रहा है? ब्रिटेन। एक आईआईटी खड़गपुर से इंजीनियर तैयार हुआ और जाके उसने ज्वाइन किया अमेरिका, तो उसकी बुद्धि किसके काम आई? अमेरिका के, भारत के काम नहीं आई। तो ऐसे को नाम दिया जाता है बौद्धिक पलायन, ब्रेन ड्रेन। और सरकार ने ऐसी योजनाएं भी चलाई थी, आपने ध्यान दिया हो तो, हालांकि सभी सरकारें प्रयास करती थी पहले भी, जब भी भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी विश्व के देशों में जाते हैं तो वह भारत के मूल व्यक्तियों से भी मिलते हैं, आपने ध्यान दिया हो तो, भारतवंशी वहां के जो लोग हैं, और भारत के प्रधानमंत्री ये प्रयास करते हैं कि उनमें कहीं ना कहीं अपने मूल जो जन्म स्थान है, मूल देश के प्रति कुछ भावना जग जाए, और कुछ भावना जग जाए तो जो अपना पैसा है वो इन्वेस्ट भारत में करे, भारत की कंपनियों में करे, इंफ्रास्ट्रक्चर में करे, रोड निर्माण में करे, किसी रूप में भी करे, भारत में निवेश करे। वो कह रहे हैं कि ठीक है कि आप भारत से छोड़ के यहाँ आ गए और यहाँ आप अच्छा व्यवसाय कर रहे हैं, खूब पैसा कमा रहे हैं, लेकिन इस पैसे का इन्वेस्ट कहाँ करें? भारत में। उसको नाम दिया ब्रेन गेन। गेन का मतलब प्राप्त करना, मतलब जो बौद्धिक प्लान था ब्रेन ड्रेन, उसको नाम रखा ब्रेन गेन। आप इसको वापस उनकी बुद्धि क्षमता का उपयोग ऐसे ही कर सकते हैं कि भारत में निवेश ही कर दें। और बहुत से अपन कहीं भारतवंशी भी हैं जो भारत से बाहर, जो भारत में निवेश करते हैं। इसी में लिखना आगे अंतर्राष्ट्रीय में, भारत से रोजगार के लिए, भारत से रोजगार के लिए, भारत से रोजगार के लिए रोजगार के लिए सर्वाधिक प्रवास खाड़ी देशों में होता है। रोजगार की बात की, रोजगार के लिए सर्वाधिक प्रवास खाड़ी देशों, खाड़ी देश समझ गए क्या? खाड़ी देशों की। अपन ने एक देश का नाम नहीं लिया है, जैसे अपन किसी देश के आधार पर बात करें, क्षेत्र की बात करें, तो सबसे ज्यादा रोजगार के लिए भारत से प्रवास खाड़ी देशों की ओर, यानी इसको आप लिख दें अरब कंट्री, अरब देशों की ओर, ऐसा भी कहा जा सकता है। Saudi Arab, Iran, Iraq, Kuwait, Qatar, UAE जो अपन कई देश है, ये खाड़ी देश हैं। खाड़ी देशों की ओर प्रवास होता है। पैरा चेंज करके लिखना, महाद्वीपीय स्तर पर जो अंतर्राष्ट्रीय प्रवास है वो महाद्वीपीय स्तर पर ट्रांसह्यूमेंस, महिपाल जी आगे आएगा भौगोलिक में, जब यहां आएंगे ना अपन कारण पक्ष में तो वहां आएगा एक भौगोलिक प्रवास, वहां आएगा ट्रांसह्यूमेंस, अभी नहीं है इसमें लिख दिया क्या? नहीं नहीं, वो प्रश्न पूछ लिया उन्होंने, ट्रांसह्यूमेंस क्या है, ऋतु प्रवास क्या है, इंग्लिश में लिखते हैं। खा-, लि-, क्या लिख दिया इसमें? महाद्वीपीय स्तर पर सर्वाधिक प्रवास, महाद्वीपीय स्तर पर सर्वाधिक प्रवास यूरोप महाद्वीप से, महाद्वीपीय स्तर पर सर्वाधिक प्रवास यूरोप महाद्वीप से, यूरोप महाद्वीप से, यूरोप महाद्वीप से उत्तरी अमेरिका, रहने दें आप, यूरोप महाद्वीप से उत्तरी अमेरिका, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका व ऑस्ट्रेलिया में, वह ऑस्ट्रेलिया में हुआ है। ये महाद्वीपीय स्तर पे यदि प्रवास की बात करते हैं तो सबसे ज्यादा यदि देखा जाए तो यूरोप से कहाँ प्रवास हुआ है? उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका और तो यदि आप देखा जाए तो यूरोप से तो क्या हुआ?
उत्प्रवास। और इन देशों में क्या हुआ? आप्रवास। आप तो समझ गए भाई, हाँ, इसका अर्थ तो स्पष्ट हो गया। इसका मतलब यदि देखा जाए महाद्वीप के स्तर के ऊपर अंतर महाद्वीपीय की जब बात करते हैं तो सबसे ज्यादा प्रवास यूरोप से हुआ है, और जहां पर कहें उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया में। कई बार प्रश्नों की गहराई बहुत अधिक होती है। अभी जब असिस्टेंट प्रोफेसर का एग्जाम हुआ तो उसमें एक प्रश्न आया, अब यूरोप महाद्वीप से दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप में सबसे पहले किस देश से प्रवासी गए? सबसे पहले उसमें लिखा था पुर्तगाल, स्पेन, फ्रांसीसी, तो उसमें आंसर था पुर्तगाली। यदि यूरोप से दक्षिणी अमेरिका की बात है, दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप में यूरोप से सबसे पहले कौन से देश के मूल व्यक्ति थे जो प्रवासी के रूप में गए, तो वो कौन से देश के थे? कई बार पुराने पेपरों से भी इस तरीके के प्रश्न आ जाते हैं, तो इसमें एक नोट करके लिख लेना इस लाइन को। दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप में, दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप, दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप में नोट करके लिखना आगे, दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप में यूरोप महाद्वीप से सर्वप्रथम, यूरोप महाद्वीप से सर्वप्रथम, यूरोप महाद्वीप से सर्वप्रथम पुर्तगाली, पुर्तगाली प्रवासित होकर गए, पुर्तगाली प्रवासित होकर गए। क्या है? अच्छा अच्छा, है नहीं, ये नहीं बताया किस देश में गए, हाँ ये उसमें नहीं था। ऐसे कुछ प्रश्न ऐसे हैं जैसे मैं कहा कि सबसे पहले पुर्तगाली गए, ये आरपीएससी का मानना है, बल्कि ये किसी पुस्तक में अपनी साधारण जो बुक्स है उनमें तो ये भी नहीं है, लेकिन ये प्रश्न आया हुआ है तो इसलिए मैंने आपके सामने रख दिया। बोट पीपल की घटना वियतनाम में हुई थी, यहाँ नहीं है। यानी सबसे पहले यूरोप से दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप में किस देश से प्रवासी गए हैं तो पुर्तगाल से गए थे, और वो कौन है? पुर्तगाली।
तो ये तो अपनी बातें हुई जो अंतर्राष्ट्रीय प्रवास की। और अब पैरा चेंज करके लिखना बी आंतरिक प्रवास। आंतरिक प्रवास यानी एक देश के ही विभिन्न क्षेत्रों के मध्य जो प्रवास होगा। अब विभिन्न क्षेत्र क्या हो सकते हैं? एक राज्य से दूसरा राज्य हो सकता है, कोई केंद्र शासित प्रदेश हो सकता है, कोई जिला हो सकता है, कोई नगर हो सकता है, कोई गांव हो सकता है, नगर से नगर हो सकता है। तो एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र में जो प्रवास हो एक ही देश में, उसको नाम क्या रखा है? तो डैश करके लिखना आंतरिक प्रवास का अर्थ एक देश में ही, एक देश में ही विभिन्न क्षेत्रों के मध्य, एक देश में ही विभिन्न क्षेत्रों के मध्य होने वाला, विभिन्न क्षेत्रों के मध्य होने वाला पारस्परिक प्रवास, विभिन्न क्षेत्रों के मध्य होने वाला पारस्परिक प्रवास ही, पारस्परिक प्रवास ही आंतरिक प्रवास कहलाता है। पारस्परिक प्रवास ही आंतरिक प्रवास कहलाता है। इसे चार भागों में बांटा जाता है। इसे चार भागों में बांटा जाता है। आंतरिक को क्या हेडिंग लिखा है? ए बी बी। इसको चार भागों में बांटा जाता है। स्थान पक्ष के आधार पर अपने दो भागों में बांटा, अंतर्राष्ट्रीय और आंतरिक, जिसको क लिखा था, और जिसमें ए और बी, ए जिसको रखा अपने अंतर्राष्ट्रीय और बी रखा, और आंतरिक प्रवास को चार भागों में बांटा जाता है। और इसमें आप लिखें एक नंबर पे ग्राम से नगर की ओर, या ग्राम से नगर, या गांव से नगर।
दूसरा नगर से नगर की ओर। तीसरा गांव से गांव की ओर। गांव की जगह ग्राम भी लिख सकता है, गांव से गांव की ओर। और चार नंबर पे है नगर से गांव की ओर। ये कोरोना में हुआ था। गांव से नगर की ओर, दूसरा नगर से नगर की ओर, तीसरा गांव से, और चौथा है नगर से। इसमें एक दो जो बेसिक जानकारी है, एक तो मैं यहां से जो चर्चा कर रहे थे, विकसित और विकासशील देशों का अंतर यहां ध्यान रखना। भारत विकासशील देश है, संयुक्त राज्य अमेरिका विकसित देश है। इसके एग्जाम्पल से आप अच्छे ढंग से समझ सकते हैं। भारत में गांव से नगर की ओर सबसे ज्यादा प्रवास रोजगार के लिए पुरुष वर्ग करता है, जबकि संयुक्त राज्य अमेरिका में गांव से नगरों की ओर सबसे ज्यादा महिलाएं करती हैं, स्त्रियां प्रवास करती हैं। उल्टा हो गया ना। इसका मतलब विकासशील और विकसित देशों में गांव से नगर की ओर प्रवास में विपरीत स्थिति देखी जाती है, उल्टी स्थिति देखी जाती है। और गांव से नगर की ओर, जैसे भारत विकासशील जैसे देश हैं, इनमें अधिकांश प्रवास रोजगार के लिए होता है। और गांव से छोड़ने के कारण भी क्या है? बेरोजगारी है, है? या फिर अपन कहे वहां की कोई सामंतवादी कोई शासन व्यवस्था है। ये पूरे विश्व की बात करें, केवल भारत से संबंधित नहीं है। या असुरक्षा की भावना है, लेन देन की सुदृढ़ व्यवस्था नहीं है, अच्छी सुविधाएं प्राप्त नहीं हो रही, उच्च चिकित्सा सुविधा है, उच्च शिक्षा है, तो भी गांव से छोड़ के कहाँ चले गए? शहरों में जाके रहने लग गए। तो जिसके कारण अपन कहीं प्रवास होता है गांव से नगर की ओर, जो विकसित और विकासशील देशों का अंतर है। एक होता है नगर से नगर की ओर। ये ज्यादातर क्या है कि छोटे नगर से बड़े नगर की तरफ प्रवास करता है। किसी कोई टेक्नीशियन ने, कोई व्यापारी ने काम शुरू किया पहले छोटे नगर में, छोटे नगर से फिर उसने देखा कि इससे ज्यादा भी अपॉर्चुनिटी बड़े वाले नगर में है, तो वो कहां चला गया? उससे बड़े नगर में। तो ये सही मायने में आर्थिक कारणों से ऐसा प्रवास होता है।
यानी और ज्यादा अपन कहें व्यापार में वृद्धि करने के लिए छोटे नगरों से बड़े नगर। अब छोटे नगर से बड़े नगर में चला गया तो छोटे वाले में कहां से आएंगे? छोटे वाले में फिर गांव से आना शुरू होते हैं। इसे कहते हैं कि सीढ़ी नुमा प्रवास का भी विकास होता है। छोटे जो अपन के नगर हैं उससे बड़े नगर विकसित होते हैं। छोटे वाले नगर के अंदर वहां श्रमिकों की आपूर्ति स्थानीय क्षेत्र के गांव से होना शुरू होती है। तो ये सीढ़ी नुमा प्रवास का भी विकास होता है। गांव से गांव की ओर, तो गांव से गांव की ओर प्रवास होना सामान्यतः विश्व में अलग-अलग कारण हैं। जैसे भारत के अंदर सबसे ज्यादा गांव से गांव की ओर प्रवास हुआ, जैसे हरित क्रांति के समय उत्तर प्रदेश, बिहार से बहुत से किसान जहां हरित क्रांति का प्रभाव था उस क्षेत्रों में प्रवास किए, जैसे पंजाब, हरियाणा में। तो वहां भी ग्रामीण क्षेत्र कृषि कहाँ होगी? गांव में। उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल में कृषि और जनसंख्या का जो अनुपात था वो बिगड़ गया था। अधिक जनसंख्या थी, कृषि भूमि का जोत का आकार छोटा है वहां, इसलिए खेती करने के लिए जो कृषक थे वो कहाँ चले गए? पंजाब, हरियाणा। एक जो अपन कहीं गांव से गांव सामाजिक परंपरा के रूप में, जैसे भारत में शादी के बाद, विवाह के बाद लड़कियां अपने पिता के घर से पति के घर चली जाती हैं और मजबूती से रहती हैं, मजबूती से ही रहती हैं। कुछ दिनों बाद पता चलता है शासन उसी के हाथ में है, है, है कि नहीं है? है। गांव से ऐसा प्रवास गांव से गांव सबसे ज्यादा भारत में महिलाओं का जो अपन के विवाह के उपरांत होता है, शहरों में होता है, लेकिन ज्यादा गांव का प्रवास की बात की, गांव में महिलाओं का ज्यादा प्रवास कहाँ है। एक दूसरा यह भी है, महिलाओं का प्रवास ज्यादा छोटी दूरी का होता है, लंबी दूरी का प्रवास महिलाओं का कम होता है, पुरुषों का लंबी दूरी का प्रवास अधिक होता है। कमाने के लिए कहीं भी जाना पड़ सकता है, जाना पड़ता है कि नहीं? नगर से नगर की, नगर से उल्टा। विकसित देशों में पर्यावरणीय समस्याएं उत्पन्न होने से, नगरों में भीड़ भाड़ का क्षेत्र होने से और पर्यावरण प्रदूषण होने के कारण नगरों से ग्रामीण क्षेत्र में अलग फार्म हाउस बना लिए, वहां जाकर रहने लग गए। ये विकसित राष्ट्रों की बात है। विकासशील पिछड़े देशों में कई बार ऐसा होता है कि जो सेवानिवृत्ति के बाद नगरों से वापस अपने मूल गांव में जाकर चले जाते हैं, बस जाते हैं। ऐसा भी रहता है, हो सकता है बेटा बेटी ज्यादा ध्यान नहीं दे तो भी जाना पड़ जाता है, हैं? कई बार रहता है कि अब ध्यान नहीं दे रहे तो वापस मूल परिवार के पास भी चले जाते हैं, जो नगर से गांव की ओर। तो अब पहले अपन यहां से शुरुआत करते हैं, ग्राम से नगर की ओर।
आज ब्रेक नहीं, क्लास ही समाप्त है। हाँ, और बस यही है, आपने कह दिया तो। आज ब्रेक के बाद दूसरी क्लास नहीं होगी, ठीक है। अभी है, ब्रेक नहीं है, लंबा ब्रेक है, कल ही फिर चार बजे क्लास होगी। हाँ ठीक, थैंक यू।